Hello friends, आज हम बनाएँगे बची हुई रोटियों से एकदम झटपट बनने वाला एकदम Tasty नाश्ता। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर शाम की बची हुई चार से पाँच रोटियों को ले लिया है। अगर आपके यहाँ भी ऐसी रोटी बच जाती है ना तो आप भी इस रोटी को यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर को बारीक सा कट कर लिया है, एक प्याज ले लिया है और थोड़े से मैंने सेंगदाने लिए हैं और यहाँ पर फ्रेश हरी धनिया ले लिया है और थोड़े से हम कड़ी पत्ता ले लेंगे और तीन से चार मैंने हरी मिर्ची को कट कर लिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, रोटी के टुकड़े कर लेंगे। देखिए इसे बड़े बड़े टुकड़ों में ऐसे हम तोड़ लेंगे। बाद में हम मिक्सर में डालकर इसे बारीक सा ग्राइंड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, कई लोग क्या करते हैं, इसे बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेते हैं और ऐसे ही छोंक देते हैं। इससे क्या होता है, वो टेस्ट नहीं आता। जो हम मिक्सर में डालकर बारीक कर कर बनाते हैं ना, उसमें बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है। तो आप भी इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर रोटियों को ग्राइंड कर लिया है। ऐसे ही करके मैं सारी रोटियों को ग्राइंड कर लूँगी और एक पॉट में हम इसे निकाल लेंगे। तो मैंने रोटियों को इतना बारीक ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हो फ्रेंड्स। अब हम गैस को शुरू करेंगे और यहाँ पर पैन को रख दिया है। पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है, आप पैन के जगह कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हो। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सेंगदाने डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। अब सेंगदाने अच्छे से रोस्ट हो गए तो हम क्या करेंगे, एक प्लेट में इसे निकाल लेंगे और इसमें हम हरी मिर्च को डाल देंगे और कड़ी पत्ता भी डाल देंगे और थोड़ा सा हम जीरा डालेंगे और थोड़ी सी हम राई डाल देंगे और इसे अच्छे से तड़कने देंगे और इसे मिला लेंगे। अब इसके अंदर हम कटी हुई प्याज को डाल देंगे और इसे हल्का ब्राउन होते तक ऐसे रोस्ट कर लेंगे। अब आप देख सकते हो कि हमारे जो प्याज है ना हल्के ब्राउन हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे, इसमें टमाटर डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हमने मिर्ची पाउडर डाल दिया है और धनिया पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल देंगे और इन सभी को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं ना अच्छे से भुन जाए। अब इसके अंदर हम जो रोटियों का बारीक चूरा है ना वो डाल देंगे और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लेंगे और चाहो तो आप इसे ढककर भी पका सकते हो। अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको रोटी नरम चाहिए तो आप इसके अंदर पानी थोड़ा सा छिड़क सकते हो। मुझे ऐसे ही पसंद है तो मैंने यहाँ पर पानी नहीं छिड़का है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ऐसे हम भून लेंगे इसे। अब इसमें हम जो फ्राई करके रखे थे ना वो सेंगदाने डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर हम फ्रेश धनिया जो कटी हुई है वो डाल देंगे और फिर एक बार इसे हम मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे रोटियों का नाश्ता बनकर तैयार है। आप इसे रोटी के टुकड़े या रोटी का जो चूड़ा है बोलते हैं वो भी बोल सकते हो। तो आप इस चूड़े को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा। ऐसे ही रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ।